आज मैं लेकर आई हूँ Makhana Kheer की रेसिपी जो है व्रत स्पेशल, यानी कि आप इसे नवरात्रि में बनाकर खा सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी होती है और बहुत ही स्वादिष्ट भी होती है। और सबसे बड़ी बात कि ये बहुत ही आसान रेसिपी है। तो चलिए शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए एक कढ़ाई में सबसे पहले आपको घी गरम करना है। जब आप देखेंगे कि घी हल्का सा गरम हो जाए तब हमें इसमें डालना है कटा हुआ काजू और कटा हुआ बादाम। इन दोनों को चीज़ों को डालने के बाद हमें क्या करना है ना कि हमें इसे अच्छे से भून लेना है। और आप जब देखेंगे कि ये सुनहरा हो, हो गया है भूनकर, तब आप क्या करेंगे कि इसमें आप डालेंगे थोड़ा सा रेजन्स यानी कि किशमिश। इसको भी हम डालने के बाद इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे इसके साथ। जब आप देखेंगे कि किशमिश जो है बिल्कुल बलून जैसा हो गया है तब आप समझ जाएं कि ये रोस्ट हो चुका है और इसे हम निकाल देंगे। तो इन सारी चीज़ों को एक प्लेट में हम अच्छे से निकाल देंगे। निकालने के बाद क्या करेंगे ना कि हमें सेम कढ़ाई लेना है और सेम कढ़ाई में हम फिर से थोड़ा सा घी डालेंगे। और घी डालने के बाद हमें क्या करना है कि हम इसमें डालेंगे Makhana. तो यहाँ पर मैंने, आप देख सकते हैं, Makhana इस, इसको डाल दिया मैंने और इसके बाद इसे भूनना है। इसे भी हमें अच्छे से भूनना है अलट पलट कर। और जब आप देखेंगे कि Makhana जो है बिल्कुल टूटने लग गया है, देखिए कुछ इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं, तो समझ जाइए कि Makhana भी अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब हम इसे साइड कर देंगे, एक प्लेट में रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो इस तरीके से मैंने इन सारे मखाने को टेस्ट, प्लेट में निकाल कर रख लिया है। अब हम क्या करेंगे ना कि जो भी क्वांटिटी मैंने आपको बताया उन क्वांटिटी में से हाफ कप जो है मैंने Makhana जो है अलग साइड में हटाकर रख दिया, जिसको हम क्या करेंगे ना कि अलग से डालेंगे और बाकी के मखानों को जो है हम कोर्सली ग्राइंड कर लेंगे। तो मैंने इसको मिक्सर जार में डाल दिया है और इसको कोर्सली ग्राइंड कर लिया। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से, बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं करना है, कोर्सली ग्राइंड करना है। उसके बाद हमें इस कढ़ाई में क्या करना है कि दूध डालना है। आप देख सकते हैं कि दूध मैंने ऑलरेडी उबाल लिया था तो ये गर्म है ऑलरेडी। और जब दूध में एक उबाल आ जाए तब हम इसमें जो, अ, फुल Makhana था ना, साबुत Makhana, वो हमने इसे डाल देना है इसमें। उसके बाद हमें इसे उबालना है। जब आप देखेंगे कि दूध अच्छे से उबल गया है एक बार फिर से, तब हमें क्या करना है कि इसमें कोर्सली ग्राइंड किया हुआ पाउडर जो है Makhana का वो हम डाल देंगे। तो इस तरीके से मैंने इसमें डाल दिया है। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से उबाल आ चुका है। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है कुछ इस तरीके से, आप देख सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है कि साइड्स में जो है ना वो सारे दूध के जो मलाई है उसे भी आप खरोच कर इसके अंदर ही डाल दें। उसके बाद हमें इसमें थोड़ा सा Sugar डालना है और साथ ही साथ हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर।
तो इस तरीके से मैंने इलायची पाउडर डाल दिया और इसको हम अच्छे से उबलने देंगे। आप देख सकते हैं इस तरीके से जब उबल जाए अच्छे से, उसके बाद हमें इसमें जो हमने अभी भी ड्राई फ्रूट्स भुना था वो भी हम इसके साथ डाल देंगे और इसको फिर से हम कुछ देर तक उबालेंगे कम आंच पर। जब आप देखेंगे कि थोड़ा सा थिक होने लग गया है तब समझ जाए कि आपका Makhana Kheer जो है बनकर ऑलमोस्ट तैयार है। साइड से इसको अच्छे से खुरच के इसके साथ दूध के अंदर ही आप डालते जाएं उन मलाई को। उसके बाद आप देख सकते हैं ये ऑलमोस्ट थिक हो चुका है, ये बनकर ऑलमोस्ट तैयार हो गया है। तो अब हम गैस कर देंगे बंद और इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इसको जो है ना आप थोड़ा सा ठंडा होने दें ताकि ये सेटल हो जाए और थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। तो इस तरीके से इसको आप गार्निश कर दें उसके बाद और सर्व करें। तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी हमें कमेंट करके बताना ना भूलें और लाइक करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को शेयर करें अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को ताकि वो भी इस रेसिपी का आनंद उठा सकें। तो आई होप कि आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए।